हेलो फ्रेंट्स आज हम जी 5 पर टॉप 20 हिंदी वेब सीरीज के बारे में दिसकस करेंगे वीडियो शुरू होने से पहले एक बात कहना चाहता हूँ कि अगर आप यहाँ पे पहली बार आए हो तो वो जो लाल वाला बटन है उसे जोर से दबा दीजिये और वीडियो पसंद आए तो लाइक भी कर दीजिये अब चलिए वीडियो शुरू करते हैं नमबर 20 पे है पॉइजन यह कहानी है रनवीर की जो जेल से रिहा होने के बाद अपने दुश्मनों से बदला लेने के लिए गोवा चला जाता है इस बीच, DSP विक्रम ने गोवा से ऑपरेट करने वाले गैंस्टर एंटोनियो वरगीच पर अपनी नजरे जमाई रखी है जब इन तीनों लोगों का जीवन उलच जाता है तो स्टोरी में मज़ा आता है इस वेब सीरीज में 11 एपिसोड्स के साथ एक सीजन है ग्रम एक नॉवल राइटर अलीशा खन्ना की कहानी के इर्ग इर्ग घूमती है जो एक भयानक दुरगटना में अपने पती और इनबॉन चायल्ड को खोने के बाद रियालिटी पर पकर बना नहीं पाती है इस वेब सीरीज में 8 एपिसोड्स का एक सीजन है यह कहानी एक पॉप्यूलर अक्ट्रिस के इर्ग इर्ग घूमती है जिसे एक पागल फैन ने फॉलो किया है और जो उसके हर कदम को ट्रेक करने और उसके टीवन पर फिल्म बनाने के लिए कैमरे लगाता है क्या होता है जब सैइको कैमरों के बारे में पता चलता है और वो पागल फैन उसके लाइफ के लिए खत्रा पैदा करता है इस शो में 9 एपिसोड का एक सीजन है नमबर 17 पे है जमाई 2.0 जमाई 2.0 सिधार्च की कहानी है जो रौशनी की माद दुरगा देवी से बदला लेने के लिए रौशनी का उपयोग करता है दुरगा देवी शहर में बहुत सारी नाइट क्लबों की मालिक है इस शो में 10 एपिसोड का एक सीजन है नमबर 16 पे है दे फाइनल कॉल प्रिया कुमार की किताब I Will Go With You, The Flight of a Lifetime पर आधारित है इस शो के आठ एपिसोड का एक सीजन है 15 पे है The Charge Sheet Innocent or Guilty यह Web Series 80 के दशक के एक प्रसिद हत्या के मामले से प्रेरित है इसमें 7 बार के National Padminton Champion शिराज मलिक को स्टेडियम के बाहर गोली मार दी जाती है जिसका शक उनकी पत्नी और पॉप्यूलर नेता के दोस्त पर जाता है इस शोगा एक सीजन है जो की 8 एपिसोड्स का है नमबर 14 पे है कर्क रोग यहें एक सीरियल किलर की कहानी है जो कैंसर रोगियों की हत्या कर रहा है पुलिस हत्यारे का पता लगाने की कोशिश कर रही है लेकिन हत्यारा हमेशा एक कदम आगे रहता है उसी समय डॉक्टरों को हत्या और कैंसर के मामलों के बीच एक संबंध का पता चलता है जो एक पेचीदा रहस्य को सामने लाता है इस शोग में एक सीजन 7 एपिसोड के साथ है नमबर 13 पे है लाइफ सही है लाइफ सही है एक कहानी है जो चार फ्रेंद्स के जीवन के चारों और घूमती है जो पहली बार इंडिपेंडन्ट रूप से जीने के इरादे से दिल्ली चले गए है उनके पास अंसेफ कंडिशन्स में उतरने की आरट है और जो हमें हर समय हसाने वाला है यह वेब सीरीज प्यार का पंचनामा के डिरेक्टर द्वारा बनाई गई है इस शो का एक सीजन दस एपिसोड वाला है लव स्लीप रिपीट लव स्लीप रिपीट एक भोले छोटे शहर के लड़के विश्वास के जीवन की स्टोरी है जो आराम से जीवन व्यतीत करता है और आखिरकार उसे मेट्रो शहर में नौकरी का मौका मिलता है कहानी साथ दिनों में विश्वास की यात्रा का अनुसरन करती है जिसके दोरान वो साथ अलग-अलग लड़कियों से मिलता है जो उसे एक सबक सिखाती है जिसकी उसे बहुत जरूरत है इस शो में साथ एपिसोड के साथ एक सीजन है सच्छी घटनाओं से प्रेरित क्राइम ट्रिलर अभई प्रताप सिंग के इर्द गूमती है जो कुनाल खेमू द्वारा निवाय गया है जो एक अपराधी के दिमाग के साथ एक तेज क्राइम ऑफिसर है जो किसी भी मामले को सुझाने के लिए किसी भी हद तक जा सकता है इस सीरीज में एक सीजन है जिसमें आठ एपिसोड्स है ये वेब सीरीज एक कैनेडियन पंजाबी लड़की की है जो आगे जाके एक बहुत बड़ी पॉंस्टा बनती है और बाद में बॉलिवुड अक्ट्रिस के रूप में जानी जाती है सनी लियोन खुद की भूमिका को निभाते हुए दिखाई देंगी और आदित्य दत द्वारा डिरेक्ट किया जाएगा इस वेब सीरीज में 20 एपिसोड के साथ 3 सीजन है नमबर 9 पे है काले धन्धे यह एक बोल्ड कॉमेडी वेब सीरीज विक की नाम के एक युवा फोटोग्राफर की कहानी है जिसका जीवन बहुत सारे मुस्किल हलातों का कारण बदल जाता है यह वेब सीरीज मराथी में है लेकिन हिंदी में भी उपलब्ध है इस वेब सीरीज में 9 एपिसोड वाला एक सीजन है नमबर 8 पे है लाल बाजार इस वेब सीरीज की कहानी कोलकाता पुलिस के पुलिस के एक ग्रूप के इर्ध गिर्ध घूमती है जो शहर से क्राइम और करप्शन को मिटाने के लिए निकलता है हाला कि एक वेश्या की मौत ने उनके लिए नई चुनौतिया का पाहार पैदा कर दिया इस शो में 11 एपिसोड का एक सीजन है नमबर 7 पे है काफिर सच्छी कहानी के आधार पर काफिर एक निर्दोष पाकिस्तानी लड़की की यात्रा की कहानी है जिसे बॉर्डर सेक्योरिटी द्वारा गलती से उसे आतनकवादी मान लिया जाता है और उस लड़की को 7 साल की जेल की सजा भुगतने के बाद एक गयर कानूनी जेल की सजा का सामना करना पड़ता है इस सीरीज में 8 एपिसोड का एक सीजन है नमबर 6 पे है प्रजेक्ट एक्स यह एक international school में high school thriller drama story है यह story कुछ private मुद्दों से संबंधित है जो उन्हें अपने स्वयम के music band बनाने के लिए प्रेरित करता है इसी सब का बिचे एक मरभ हो जाता है और fullest investigation सुरू हो जाती है इस शो में 18 एपिसोड के 2 सीजन है नमबर 5 पे है कैलाशपुरव यह शिव शंकर, सुरेश, सीनू, राजू और शैलजा जैसे 5 teenagers की story है सभी कैलाशपुर्म के रहने वाले हैं जो गांजाक के आदी हैं और खुद को पैसे के लिए गंजाके business में शामिल करते हैं इस शो का एक सीजन 6 एपिसोड वाला है नमबर 4 पे है रंगबास रंगबास श्री प्रकाश शुकला की सच्छी कहानी पर आधारित है जो एक popular गैंस्टर और उत्तर प्रदेश के गोरकपुर का सबसे वांटिड अपराधी था यह सीरीज दिल्ली युनिवर्सिटी के एक चात इसे भारत में दूसरा सबसे वांटिड क्रिमिनल बनने तक की यात्रा को दर्शाती है इस शो के दो सीजन 18 एपिसोड के साथ है नमबर 3 पे है माफिया इस सीरीज की स्टोरी कॉलेज के दोस्तों और उनके रियुनियन के एक समुह के इर्द गिर्द घूमता है पूरी सीरीज माफिया के खेल के चारों और घूमती है जिसने इन दोस्तों के गिरों के जीवन में एक बड़ी भूमिका निभाई है माफिय का गेम स्टोरी को भयावै बनाता है इस शो में एक सीजन एट एपिसोड के साथ है नमबर टू पे है Never Kiss Your Best Friend Never Kiss Your Best Friend एक लड़का और लड़की की दोस्ती की कहानी है उनके अजीब मुलाकात के बाद दोनों सबसे अच्छे दोस्त बन जाते है यह सीरीज उनके क्रेजी बॉन्डर और उनके रिष्टे में उतार चड़ाव के बारे मी है इस शो में एट एपिसोड का वन सीजन है नमबर वन पे है काली यह कहानी एक असहाई मा के इर्ध गूमती है जिसे बारा घंटे के बीतर अपने बेटे के ऑपरेशन के लिए अस्पताल में 6 लाक रुपिय जमा करने होते है वह अपने बेटे को बचाने के लिए किसी भी हद तक जाने को तयार है अक्शन से भरपूर थ्रिलर एक महिला की ताकत दिखाती है और उसकी शक्ती का जशन मनाती है इस शो में 16 एपिसोड के साथ दू सीजन है